नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Northeast Live और मुद्दा के संग के साथ स्टूडियो में मैं रंजीत। भारत में कोरोना वायरस के संक्रमण में ताबड़तोड़ वृद्धि जारी है और इसके पॉजिटिव मामलों का आंकड़ा डेढ़ लाख पार कर गया है। देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के छह नए मामले सामने आए हैं और करीब 170 लोगों की मौतें हुई है। ये आंकड़े केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के हैं। वहीं पूर्वोत्तर भारत में संक्रमितों की संख्या 1000 तक पहुंच चुकी है। महज ASSAM में ही 700 से अधिक संक्रमित हो चुके हैं। अभी यह आंकड़ा और बढ़ेगा। राज्य सरकारें व्यवस्थाएं कर रही है। क्वारंटीन सेंटर सबके भले के लिए है। संकट की इस घड़ी में क्वारंटीन की व्यवस्था से बेहतर विकल्प हो ही नहीं सकता। इस बात को घर वापसी करने वालों को समझना होगा। वहीं बाढ़, भूस्खलन जैसी प्राकृतिक आपदा से भी राज्य सरकारों को निपटना है। जटिलताएं तो है, जटिलताओं के बावजूद हमें दोहरी लड़ाई जीतनी होगी, रास्ते तलाशने होंगे, पर कैसे? इस पर सार्थक चर्चा के लिए हमारे साथ उपस्थित है ASSAM प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष VIJAY GUPTA, हमारे साथ CONGRESS नेता DULU AHMED जुड़ चुके हैं, ASHOK ROY सामाजिक कार्यकर्ता हमारे स्टूडियो में मौजूद है। आप सबका कार्यक्रम में स्वागत है। मैं ASHOK ROY से शुरू करना चाहता हूं। लॉकडाउन को लगभग दो महीने से अधिक समय बीत चुके हैं। इस बीच क्वारंटीन सेंटरों की संख्या खासकर पूर्वोत्तर में बढ़ाई गई है और इसकी जरूरत है। स्कूलों का अधिग्रहण किया जा रहा है, शिक्षण संस्थानों का अधिग्रहण जारी है, लेकिन क्वारंटीन सेंटर में वे लोग, कुछ ऐसे लोग भी हैं जो व्यवस्था को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हर चीज़ में उन्हें आपत्ति नजर आती है और इसके लिए स्वास्थ्य मंत्री ने स्पष्ट रूप से संकेत भी दे दिया है। मैं पहले स्वास्थ्य मंत्री ने ऐसे लोगों के खिलाफ क्या बयान दिया था, व्यवस्था को बिगाड़ने की कोशिश करने वालों के खिलाफ, पहले वो दिखाते हैं, फिर मैं ASHOK ROY जी से शुरू करूंगा।
আজি আমাৰ যিখিনি মানুহ সাতদিন থকাৰ পিছত ঘৰলৈকে ঘূৰি যায়, তেওঁলোকৰ কোৱাৰেণ্টাইনবোৰ কেনেকুৱা হ'ব, ডেইলি তালিকা লৈ তেওঁলোকক কোৱাৰেণ্টাইন কৰাৰ এটা প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ হৈছে আৰু সেইমতে আজিৰ পৰা আমি হোম কোৱাৰেণ্টাইনৰ ওপৰত খুব গুৰুত্ব দিছোঁ। কাৰণ সাতদিন লাহে লাহে পাৰ হৈছে মানুহবিলাকৰ, ইয়াৰ পৰা ৰিলিজ হৈ আছে, গতিকে ঘৰত গৈ যাতে তেওঁলোকে সাতদিন হোম কোৱাৰেণ্টাইন পালন কৰে তাৰ বাবে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। তাৰ উপৰিও এম এম চি আৰু কালাপাহাৰ হস্পিটেল দুখন সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ পিছত আজিৰ পৰা আমি প্ৰথমবাৰৰ বাবে সোণাপুৰত পেচেণ্ট শ্বিফ্ট কৰা আৰম্ভ কৰিছোঁ। কিন্তু মই আশা কৰোঁ যে অহাকালিৰ পৰা কিছু পেচেণ্ট ৰিলিজ হোৱাৰো প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ হ'ব। আমি চব, আমি চব মনিটৰ কৰি আছোঁ এতিয়ালৈকে। যোৱাকালিও মই ডি চিসকলৰ লগত ৰাতি ভিডিঅ' কনফাৰেঞ্চ কৰিছিলোঁ। বৰ্তমানলৈকে কোনেও বিশেষ অসুবিধা হোৱা বুলি কোৱা নাই।
গোলাঘাটত যিটো মানে কোৱাৰেণ্টাইনত থকা খাদ্যক লৈ
চাওক, ইয়াতে কোনেও বিয়া পতা নাই, কোনেও সভা পতা নাই। গতিকে আমি লকডাউনৰ সময়ত অসমৰ মানুহে, আপোনালোক আমি সকলোৱে ভাত, দালি আৰু আলু পিটিকা খালোঁ। এতিয়া কোৱাৰেণ্টাইন চেণ্টাৰৰ ভিতৰত খোৱা বোৱাৰ অসুবিধা প্ৰথম দিনা হ'ব পাৰে, ডাক্তৰক ক'লে নেক্সট দিনা ভাল কৰি দিব, পইচা পাতি দিয়া হৈছে। কিন্তু ব্যৱহাৰিক অসুবিধা এইটো যে ইয়াত মানুহ সোমাব ভয় কৰে, গতিকে কিছু অসুবিধা থাকে। যিকেইজন আহে তেওঁলোকেও বুজি পাব লাগে যে আমি ইয়াত অসুবিধা হ'ব বুলি জানিও আমি ইয়াত আহিছোঁ। গতিকে যিসকলে হুলস্থুল কৰিব, মোক ভাল পাওক বেয়া পাওক, তেওঁলোকৰ কোৱাৰেণ্টাইনৰ সীমা চৈধ্য দিনলৈকে বাঢ়ি গৈ থাকিব, য'তেই হুলস্থুল হ'ব।
तो आप स्वास्थ्य मंत्री को सुन रहे थे, उनका स्पष्ट कहना है कि थोड़ी असुविधाएं तो होगी, लेकिन वो एक दिन की बात है, उसके बाद क्वारंटीन सेंटर में व्यवस्थाएं अच्छी हो जाती है, खासकर खान पान को लेकर। और क्वारंटीन सेंटर कोई ऐसा जलसा का स्थल तो है नहीं कि आपका मनोरंजन किया जाए। तो जो लोग क्वारंटीन सेंटर में हैं उनसे भी अपील है कि कम से कम सरकार और जो स्वास्थ्य विभाग है उनका सहयोग करे। ASHOK ROY, क्या कहेंगे? कई शिकायतें आई है, क्या क्यों मानसिकता शायद ऐसी है कि एक तो वो बहुत परेशान होकर बाहर से आए, यहाँ आने के बाद में उन्हें रजिस्ट्रेशन के लिए लंबे समय तक इंतजार करना पड़ा, अब जब वो क्वारंटीन हो रहे हैं तो अपना गुस्सा खान पान को लेकर उतार रहे हैं, कहाँ तक जायज़ है ये?
नहीं, देखिए, मैं इसे जायज़ तो नहीं कहूँगा। लोग परेशान अवश्य हुए हैं और राज्य सरकार भी इतना पूर्वानुमान पूर्वानुमान नहीं की थी कि इतनी बड़ी तादाद में जो लोग जो है वो आएंगे। और शुरुआती दौर में ASSAM में जो था वो बहुत नियंत्रित था, दूसरे राज्यों के अपेक्षाकृत ASSAM में संक्रमितों की संख्या बहुत कम थी, परंतु आज जो है वो 700 का आंकड़ा छू चुका है। और सरकार की भी एक लिमिट, एक सीमित व्यवस्था है और उसी में ही वो बेस्ट पॉसिबल जो है वो सर्विस देने की कोशिश कर रही है। तो लोगों को जो है समझना पड़ेगा, परेशानी तो होती है। और जहाँ तक कि खान पान की बात है तो लोग जो है अगर स्वाद को देखेंगे तो नहीं होगा, लोगों का ध्येय ये रहना चाहिए कि हम कितना जल्दी से जल्दी स्वस्थ होकर के जाए। और क्वारंटीन जो है वहाँ पहले चौदह दिनों तक था मेरे ख्याल से, अब जो है वो सात दिन क्वारंटीन इंस्टीट्यूशनल ऑर्गेनाइजेशन में किया जाएगा। उसके बाद जब ये अपने घर में जाएंगे तो क्योंकि जो मरीज जो हैं, जो संक्रमित की संख्या जो है वो निरंतर बढ़ रही है। और मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अपने देश में जो बुनियादी सुविधा है शिक्षा का या स्वास्थ्य का, वो इतना मजबूत नहीं था। अगर वेस्टर्न कंट्रीज़ की अपेक्षा की तो हमारा जो देश जो है वो आज़ादी के बाद से इन दो मुद्दों पे बहुत कम ध्यान दिया। और ये जो बीमारी जो है ये अप्रत्याशित थी, किसी ने जो है ऐसा सोचा नहीं था। तो गनीमत ये है कि हम, हमें जो है वो लॉकडाउन के ज़रिए जो है कुछ समय मिल गया तैयार, तैयारियां पूरी करने के लिए। और अभी जो है बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं और 10 जून तक शायद जो है और भी लोग आएंगे, क्योंकि जो जून जुलाई में यहाँ बाढ़ की समस्या शुरू हो जाएगी। तो चौदह दिन तक उन लोगों को तो रहना पड़ेगा। अब अब जब इंस्टीट्यूशन में जो सरकार जो सुविधा दी दे रही है तो उनसे उनको संतुष्ट होना चाहिए। किसी प्रकार का नाराज़गी दिखाने से कोई फ़ायदा नहीं है। उनको यह सोचना चाहिए कि हम किस तरह सरकार का सहयोग करें।
जी हाँ, बिल्कुल। DULU AHMED CONGRESS के नेता हैं, हमारे साथ जुड़ चुके हैं। यही सवाल मैं DULU AHMED से करना चाहता हूँ। हजारों लोग, हजारों की संख्या लोग में लोग क्वारंटीन में हैं, एक दो चूक हो सकती है, लेकिन पूरी व्यवस्था को लेकर शिकायत करना या हल्ला करना कहाँ तक जायज़ है?
देखिए रंजीत जी, अभी जो ये क्वारंटाइन का जो स्थिति है, तो एक बात को तो आपको मानने पड़ेंगे कि अगर 24 मार्च को जब नरेंद्र मोदी जी ने लॉकडाउन चार घंटा बाद डिक्लेयर कर दिया था, उसी को अगर कम से कम ए वन वीक एक हफ्ता टाइम दे के डिक्लेयर करने से आज ये नौबत नहीं आता था। क्योंकि अभी देखिए एक हफ्ता में अगर प्रधानमंत्री ने अनाउंस कर देता था कि एक हफ्ता बाद लॉकडाउन करेंगे, परिस्थिति बहुत गंभीर है, कोई बड़ा बात नहीं था। तो अभी आज का जो सिचुएशन है, अभी स्वास्थ्य मंत्री का जो बयान देखा मैंने, उसमें क्लियरली बोला है कि अभी हम लोग होम क्वारंटाइन का भी व्यवस्था कर रहे हैं। तो अगर उस टाइम प्रधानमंत्री का अगर एक सप्ताह टाइम देने से कि हम लोग एक सप्ताह बाद किसी को भी रहने नहीं देंगे या लॉकडाउन हो जाएगा, सब अपना अपना घर चला जाइए, तब ये नौबत नहीं आता रहा और सरकार का भी प्रेशर कम पड़ता रहा। ये बात को इसलिए आपको मानने पड़ेगा कि अभी आज का जो भी सिचुएशन प्लस पॉजिटिव नेगेटिव जो भी है, उसके लिए एक एक बात बोलने पड़ेगा कि विदाउट प्लानिंग लॉकडाउन घोषित कर दिया था, इसका वजह से ये हुआ है। फिर भी फिर भी देखिए जो हो गया हो गया, उसके लिए उसमें हम लोग नहीं जाएंगे। अभी अभी का जो सिचुएशन है, अभी डे बाय डे देखिए, डे बाय डे देखिएगा कि अभी ये सिचुएशन नॉर्मल होके जा रहा है। अभी हालात देखिएगा कि सात बजे के बाद कर्फ्यू होता है, सात बजे के बाद रोड में कोई नहीं रहता, अलग बात है, लेकिन सात बजे से पहले जो ASSAM का जो स्थिति है, आपको मानने पड़ेगा कि कोरोना को लेकर अभी डर खत्म हो गया आदमी का बीच से। अभी पहले जैसे एक एक कोरोना पॉजिटिव निकालने से हल्ला होता रहा, ब्रेकिंग News हर टीवी में, कल के परसों कितना 150 कितना प्लस दिखाया था, तो अभी तो और आदमी घर में रख, रखना चाहिए, लेकिन अभी आदमी का डर खत्म हो गया, सबको मालूम हो गया कि कोरोना से फाइट करना है, और फिर भी हम लोग का जो रोज चलने के लिए जो व्यवस्था उसको भी एक साथ दोनों कोरोना भी देखना है और अपना घर चलने का भी व्यवस्था जो है वो भी करना है। इसलिए धीरे धीरे एक अच्छा हुआ एक मैसेज गया है, लेकिन फिर भी मैं आप लोग का तरफ से सबको बोलता हूँ, ASSAM को पब्लिक को, कि कम से कम सोशल डिस्टेंस और सरकार ने अभी तक जो जो अपील दे रहा है, जो जो प्रपोजल दे रहा है, सबको नियम अगर सब जनता ठीक तरह से पालन करेंगे तो मैं सोचता हूँ कि और धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएगा।
जी हाँ, हम भी उम्मीद करते हैं कि सब सामान्य की ओर तेज़ी से बढ़े। VIJAY GUPTA जी, 700 का आंकड़ा सिर्फ ASSAM में ही पार कर गया है, अगर पूर्वोत्तर भारत के आंकड़ों को जोड़ ले तो ये 1000 को भी पार कर चुकी है। और ऐसे में क्वारंटीन सेंटर की व्यवस्था को लेकर कुछ लोग सवाल उठा रहे हैं।
जो क्वारंटीन में रह रहे हैं, कहीं ना कहीं उनका धैर्य जवाब दे रहा है, लेकिन ये लड़ाई का वक्त है और धैर्य के साथ खुद को भी संभालना होगा और जो सरकारी तंत्र है उसको भी सही ढंग से काम करने की छूट देनी होगी। चूँकि एमएमसी, एमएमसीएच और काला पहाड़ में जो अस्पताल है उसमें रोगियों की संख्या भर चुकी है। अब जो जो पॉजिटिव पाए जाएँगे उन्हें सोनापुर में शिफ्ट किया जाएगा। आ, ये सिर्फ कामरूप मेट्रो की बात कर रहा हूँ, लेकिन जिस तरह से लोग वापस आ रहे हैं निश्चित तौर पर कोरोना संक्रमितों की संख्या आगे बढ़ेगी। अंदर की व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, क्योंकि कुछ लोग इस पे सवाल उठा रहे हैं।
देखिए रंजीत जी, <clears throat> आपने जो बात कही ना, उस उस बात के परिप्रेक्ष्य में दो तीन बातें और मैं कहना चाहता हूँ कि देखिए हमारे सामने बड़ी विकट समस्या है। ये कोरोना को लेकर के स्वास्थ्य संबंधी समस्या एक है, दूसरी जो है मतलब आदमियों के ऊपर मानसिक दबाव है, एक तरह से फियर साइकोसिस भी कह सकते हैं और मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ रहा है और वो पैनिक भी हो रहे हैं, डर भी कर रहे हैं कि फ्यूचर में क्या होगा। तीसरी चीज़ है आर्थिक गतिविधियों के वजह से भी कुछ समस्याएँ पैदा हो रही हैं। और चौथी जो हमारे सामने बहुत बड़ी विकराल समस्या आप देख रहे हैं कि आज प्रायः जो है कई जिलों में, बारह जिलों के अंदर में बाढ़ पानी का जो आया है, ऐसी स्थिति चारों तरफ से अभी जो है ASSAM की जनता घिरी हुई है। और इसमें अगर हम धैर्य, संयम और ईमानदारी और आत्मविश्वास और एक दूसरे को सहयोगात्मक भूमिका में अपने आप को नहीं रखेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है म्यूचुअल कोऑपरेशन, म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन, अगर एक दूसरे से समन्वय और सहयोग स्थापित नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से दिक्कतें आएंगी। ये अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि देखिए 12 मई के बाद अगर आप हिसाब करें तो बासठ हज़ार से ज़्यादा लोग हमारे यहाँ आ चुके हैं। अब बासठ हज़ार लोग जब आ चुके हैं तो सभी उसमें संक्रमित नहीं हैं। और इसीलिए ऐसा देखा गया कि अगर किसी की रिपोर्ट निगेटिव है तो उसको क्वारंटाइन सेंटर में चौदह दिन अगर हम रखेंगे तो स्वाभाविक रूप से क्वारंटाइन सेंटर पे एक दबाव पड़ेगा। आज 411 सेंटर्स हैं पूरे ASSAM के अंदर में। बेड हमने सत्ताईस हज़ार बेड की, बेड का अरेंजमेंट किया है, ये है यथेष्ट। अगर आप देखें तो भी सत्ताईस हज़ार बेड हमारे पास में आज की डेट में भी है, लेकिन हम पहले से ही सोच रहे हैं कि और भी बढ़े ना और हमें कोई समस्या ना हो, उसके लिए हमने सात दिन प्लस सात दिन निगेटिव है तो आप होम क्वारंटाइन में जाएं। आज होम क्वारंटाइन की भी व्यवस्था सरकार करने के लिए सोच रही है। वहाँ आशा कर्मियों को, पुलिस को जो है पुलिस लेवल पे कमेटी बनाई गई है और नागरिकों का भी सहयोग लिया जा रहा है। एक लाख साठ हज़ार कल तक का ये आंकड़ा है कि एक लाख साठ हज़ार लोग होम क्वारंटाइन हैं। तो ऐसी परिस्थिति में स्वाभाविक रूप से क्वारंटाइन सेंटर हो या होम क्वारंटाइन हो, दिक्कतें कहीं ना कहीं आएगी। मनोवैज्ञानिक दबाव भी है लोगों के ऊपर में। अब जो पेशेंट आ रहे हैं उनको भी थोड़ा संयमित होना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है फूड, हम, हम कहते हैं कि फूड तो अच्छा से अच्छा देने का सरकार प्रयास करती है, लेकिन देखिए पांचों उंगली बराबर नहीं होती है। अगर चावल आप ले लेंगे तो उसमें दो दाना जो है निश्चित रूप से खराब मिलेगा।
जी।
तो सवाल ये पैदा होता है कि आज की डेट में हम सभी जो जहां हैं अपने दायित्व का सही पालन करें, सरकार को सहयोग करें। और कोविड क्या ये जो आक्रमण है, और अब बांध पानी की समस्या देखिए, इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन सेंटर हमने लिया है, अगर बाढ़ की समस्या गहरा गई तो हम जो है जो बाढ़ पीड़ित लोग हैं उनको भी हमको रखने में कहीं ना कहीं दिक्कत आएगी। तो इसलिए हमारे सामने बहुत चैलेंजेज है और उन सारे चैलेंजों का बहुत पहले से ही मुख्यमंत्री और हमारे स्वास्थ्य मंत्री और पूरी सरकार की मशीनरी इस काम में लगी हुई है। और हमें विश्वास है कि हम हर चुनौतियों का मुकाबला बड़ी दृढ़ता के साथ और बड़े आत्मविश्वास के साथ और जनता के सहयोग से हम इसको पार कर जाएंगे।
जी हाँ, VIJAY GUPTA कह रहे हैं कि सहयोग के साथ इस समस्या का निपटारा हो जाएगा। अशोक ASHOK ROY, ASHOK ROY, मैं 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 आपको बता रहा हूँ ASHOK ROY, अगर हम COVID19 को एक बार के लिए थोड़ी देर के लिए साइड कर देते हैं, ASSAM में हर साल बाढ़ आती है और जो व्यवस्थाएं सरकार की ओर से की जाती है, किस तरह से लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, उसके बारे में क्या कहेंगे?
रंजीत जी, बहुत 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 जी।
एक तो कोविड संकट है ही, अगर हम कोविड को थोड़ी देर के लिए साइड करते हैं, क्या सरकार आज आ, आज के तारीख तक क्या सरकार सफल रही है बाढ़ पीड़ितों की मदद करने में?
देखिए, ASSAM जो है वो बाढ़ की विभत्स रूप झेलने को अभिशप्त है। यह कोई नई समस्या नहीं है, प्रतिवर्ष आती है, साल में दो दो बार आती है। और सरकारें जो आती गई जाती गई, परंतु किसी ने अस्थाई समस्या का समाधान निकालने की कोशिश नहीं की। जो ईमानदारी से प्रयास होना चाहिए था वो नहीं हुआ। बीच-बीच में यह आवाज़ें उठती रही कि इसे राष्ट्रीय आपदा घोषित किया जाए, वह भी नहीं हुआ। अब जो है एक तरफ आपका कोरोना का संकट और दूसरी तरफ जो बाढ़ का संकट। बाढ़ के संकट के समय लोग, क्योंकि सरकारी तंत्र क्या करते हैं कि ऊंचे स्थल पे जो है वो टेंट या टीन वगैरह में लोगों को रख देते हैं, तो वहाँ सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किस प्रकार होगा, ये एक बहुत बड़ी समस्या सरकार के पास है, ये चुनौतीपूर्ण काम है। तो इससे भी सरकार को निपटना है और सरकार का कोई भी मुहिम तब तक शत प्रतिशत सफल नहीं हो सकता जब तक उसमें जन भागीदारी नहीं हो। तो स्वयंसेवी संस्थाओं को भी आगे आना होगा, सरकार को भी जो है वो एकदम वार फुटेज पे जो इस समस्या को जो है वो झेलना होगा और इस तैयारी भी करके रखी होंगी, जैसे कि मुख्यमंत्री का भी स्टेटमेंट हमने सुना। परंतु इसमें दूसरा पहलू आ जाता है आपका तटबंधों का। तटबंध अगर टूटते हैं तो वो बाढ़ से भी ज़्यादा विभीषिका लाती है और तटबंध जो है वो भ्रष्टाचार की जननी कही जाए तो ये अतिशयोक्ति नहीं होगी। और पॉलिटिकल पार्टीज भी चाहते हैं कि पॉलिटिकल बेनिफिट्स के लिए कि तटबंध का निर्माण हो। प्रत्येक वर्ष जो है उस तटबंध को जो है वो मरम्मत के लिए बहुत सारा धन इकट्ठा किया जाता है या आता है, परंतु सुचारू रूप से वो पक्का जो है निर्माण वो नहीं किया जाता है, रेट होल हो जाता है। जैसे कि हम लोग पिछले बार देखे, पिछले साल नौगांव में जो है बांध टूटी तो जखलाबंदा में किस तरह का हालत जो है वो वहाँ पर उत्पन्न हो गया था। तो सरकार को व्यवस्था में भी थोड़ा परिवर्तन करना चाहिए। इसमें मैं कहना चाहूँगा कि प्रयात भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने एक सतत प्रयास किया था नदियों को जोड़ने का, परंतु दुर्भाग्य से फिर दोबारा सत्ता में नहीं आए। तो समस्याएँ हैं, समस्याएँ हैं तो समाधान भी है, परंतु उस समाधान को आप कितना ईमानदारी से जो है वो टैकल कर, करते हैं, यह आपके ऊपर निर्भर करता है।
DULU AHMED, ईमानदारी की बात कही जा रही है। पहले CONGRESS की सरकार थी, अब केंद्र में भी भाजपा की सरकार है, राज्यों में भी, पूर्वोत्तर राज्यों में भी भाजपा की सरकार है। लेकिन जो मूल समस्या है, जो पूर्वोत्तर के पूर्वोत्तर के लोग और खासकर ASSAM के लोग जिन समस्याओं को बरसों से, सदियों से झेलते आ रहे हैं, आज भी वही स्थिति बनी हुई है। क्यों सार्थक प्रयास नहीं किया जा रहा है, या सिर्फ राजनीतिक फायदे के लिए ही ऐसा हो रहा है जैसा ASHOK ROY कह रहे हैं? खासकर तटबंधों के निर्माण और मरम्मत की बात अगर करें तो हर साल बनाया जाता है, टूट जाती है, करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं। इसको देखने के लिए ब्रह्मपुत्र बोर्ड भी है और इस तरह से कई केंद्रीय संस्थानें भी है। फंड आते हैं, हम News में चलाते हैं, अखबारों में पढ़ा जाता है कि इतना फंड आया, लेकिन स्थिति जस की तस बनी रहती है। क्या कहेंगे इस बारे में?
देखिए रंजीत जी, ये अभियोग प्रति अभियोग तो पार्टी, हर पॉलिटिकल पार्टी का ये पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टी का पास तो रहता ही है। हाँ, जैसे हम लोग पहले भी हम लोग सेंट्रल में भी हम लोग का गवर्नमेंट था, तो ASSAM में भी था हम लोग का गवर्नमेंट, पंद्रह साल था। तो उस टाइम अगर जो भी स्कीम है, सरकारी स्कीम, अगर उस टाइम सरकारी स्कीम में कुछ अगर उल्टा सीधा होता है, कोई स्कैंडल होता है, तो तो पूरा सरकार का ऊपर जाता है। इसमें कोई अशोक जी ने ठीक ही बात बोला कि जो जिसका सरकार रहेगा, कोई गलत काम होने से रेस्पॉन्सिबिलिटी सरकार का ऊपर जाता है। तो अभी सरकार बीजेपी का है केंद्र में, राज्य में भी बीजेपी का है। अभी देखिए ये अपोजिट पार्टी क्या बोल रहा है, CONGRESS क्या बोल रहा है, एजीपी क्या बोल रहा है, बीजेपी क्या बोल रहा है, वो अलग बात है। लेकिन सत्ता में कौन है? सत्ता में बीजेपी है।
हम्म।
अगर स्कीम में कोई स्कैंडल होगा तो रेस्पॉन्सिबिलिटी बीजेपी में हो, बीजेपी को लेने पड़ेगा। तो अभी जैसे कोरोना, ये बाँध का समस्या तो अशोक जी ने बोला था कि साल में दो बार आता ही है, लास्ट टाइम बहुत भयंकर रूप से आया था। इस बार बाँध का, बाँध का जो ये सिचुएशन है, कोरोना का साथ आ गया, तो सरकार का पास डबल चैलेंज रहेगा। एक तरफ कोरोना भी देखना है, क्वारंटाइन सेंटर देखना है, गरीबों का हालत देखना है, दूसरी तरफ बाँध को भी देखना है। तो अभी सरकार क्या हिसाब से पॉलिसी ले रहा है वो तो सरकार का बात है। हम लोग सिर्फ अपोजिशन में बैठ के देखेंगे और पब्लिक देखेंगे। अगर अच्छा काम करता तो पब्लिक सपोर्ट करेंगे, अगर अच्छा काम नहीं करेंगे तो पब्लिक सपोर्ट नहीं करेंगे। और मैं अभी देख रहा हूँ कि बाँध टू बाँध ये तो नॉर्मल हर साल में आता है। हाँ, ऐसा कोई भी सरकार आएगा, सब सरकार का एक बाँध आने से क्या करना होगा, सबका एक प्लानिंग रहता है। लेकिन अभी कोरोना का डे बाय डे जो सिचुएशन क्रिएट होके जा रहा है, मुझे नहीं लग रहा है कि बीजेपी कंट्रोल कर पाएगा उसको। मुझे नहीं लग रहा है कि
विजय जी सीधे तौर पर कह रहे हैं कि DULU AHMED बीजेपी कंट्रोल नहीं कर पाएगी कोरोना की स्थिति को।
और एक बीच में और एक बार ने विजय जी एक बात और बोल देता हूँ, मैं ऐड कर देता हूँ, लेकिन आपको ये बात मानने पड़ेगा, अगर मोदी जी ने एक हफ्ता टाइम दे के लॉकडाउन घोषित करता था तो एक हफ्ता में कम से कम आज आप बोल रहे थे कि बासठ हजार लोग अभी तक आ गया है,
नहीं, मैं हाँ ठीक है, आप बोल लीजिए, आप बोल लीजिए। हाँ।
बारह बारह तारीख के बाद।
वो बासठ बारह तारीख के बाद अगर वन वीक प्रधानमंत्री ने टाइम दे देने से क्या होता, वो बासठ हज़ार लोग बिना कोई मतलब कष्ट, बिना कोई सरकार का भी प्रेशर नहीं रहेगा, उसका वो लोगों को भी कुछ प्रेशर नहीं रहेगा, आराम से अपना घर पहुंच जाता रहा। अगर एक हफ्ता में इतना चार घंटा बाद लॉकडाउन, ये गलत हुआ ये बात, लेकिन आपको भी मानना,
दो दो बात कही जा रही है। प्रधानमंत्री ने एक गलती की कि एक सप्ताह पहले कम से कम घोषणा की जानी चाहिए थी।
एक हफ्ता कम से कम टाइम देना चाहिए था।
दूसरी बात दूसरी बात कोविड कोविड की जो स्थिति है उसको संभालने
अभी प्रेशर आप लोग का ही आया है, विदाउट प्लानिंग किया है तो प्रेशर आप लोग का पास आया है,
देखिए, नहीं, देखिए, मैं DULU AHMED जी के बात से सहमत नहीं हूँ।
में भाजपा सरकार नाकाम रहेगी।
दोनों बातों का उत्तर मैं दे रहा हूँ, लेकिन उसकी दोनों बातों का उत्तर एक एक, एक वाक्य से देना चाहता हूँ।
प्रॉब्लम आप लोग को ही क्रिएट हुआ है इसकी वजह से।
नहीं, एक एक वाक्य से देना चाहता हूँ कि देखिए, होता क्या है कि हम जब किसी भी चीज़ को हाइपोथिकेट करते हैं कि ऐसा हुआ होता तो ऐसा होता।
विजय जी विजय जी, विजय आप आप जवाब दीजिएगा। इस वक्त एक ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, ASSAM में कोरोना पॉजिटिव के आंकड़ों में इजाफा हो गया है। 10 मामले सामने आए हैं, इसमें से 9 चराइदेव जिले से है, एक शिवसागर जिले से है। कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर अब 714 हो गई है। स्वास्थ्य मंत्री HIMANTA BISWA SARMA ने जानकारी दी है, ASSAM में अब 645 सक्रिय मामले हैं। तो अभी अभी एक खबर आई है कि नौ दस और नए मामले आए हैं, इसमें 9 चराइदेव से, एक शिवसागर से। Northeast Live के दर्शकों को एक ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं हम। ASSAM में कोरोना पॉजिटिव के आंकड़ों की संख्या बढ़ गई है, कुल सात सौ चौदह चौदह तक पहुंच गई है आंकड़ा, और 9 चराइदेव से है, एक शिवसागर जिले से है। 714 तक आंकड़ा पहुंच गया है। स्वास्थ्य मंत्री HIMANTA BISWA SARMA ने यह जानकारी दी है। और आपको बता दें कि ASSAM में अब 645 सक्रिय मामले हैं। तो स्वास्थ्य मंत्री HIMANTA BISWA SARMA ने अभी-अभी जानकारी दी है कि 10 नए मामले आए हैं, इनमें 9 चराइदेव से, एक शिवसागर से है। 714 हो गई है कुल संख्या, 645 सक्रिय मामले हैं। ये अभी-अभी जो ब्रेकिंग न्यूज आई है, स्वास्थ्य मंत्री HIMANTA BISWA SARMA ने इसकी जानकारी दी है। DULU AHMED अभी कह रहे थे कि सरकार के बस की बात नहीं है, कोरोना, कोरोना से जो स्थिति उत्पन्न हुई है उसको संभालने में। और VIJAY GUPTA ASSAM प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष, क्या सहमत है इस बात से?
नहीं, मैं मैं DULU AHMED जी के बात से सहमत नहीं हूँ। उन्होंने दो बात कही कि अगर पहले सात दिन ऐसी व्यवस्था की गई होती तो, देखिए ये क्या है कि these are the hypothecation, अगर ऐसा हुआ होता तो ऐसा होता, एक बात। दूसरा, फ्यूचर जो है नोबडी नोज, कोई ज्योतिष शास्त्र यहाँ नहीं जानता है कि कल क्या होगा। तो ये कोई जो है ऐसा भविष्य के बारे में भी कोई फोरकास्ट करना और भूत के बारे में भी आलोचना करने से हम वर्तमान से मुख मोड़ लेंगे। मेरा साफ सवाल ये है कि जो कुछ हुआ है, लॉकडाउन बहुत सही समय पे हुआ है, ये इस बात की इस बात की पुष्टि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से लेकर के जिस दिन डब्ल्यू एच ओ ने जब तक इसको डब्ल्यू एच ओ ने जब तक इस बीमारी को वैश्विक नहीं कहा था, ग्लोबल नहीं कहा था, तब तक हम नहीं कर सकते थे। स्वाभाविक रूप से जब डब्ल्यू एच ओ ने कहा उसी वक्त तुरंत हमने इसकी किया था। और पूरे जो है विश्व के अंदर में जितने भी देश हैं इंडिया के लॉकडाउन की प्रशंसा कर रहे हैं कि सही समय पे लिया गया सही निर्णय है, नहीं तो और इससे भी ज़्यादा भयंकर स्थिति होती। वो भी एक हमारा हाइपोथिकेशन है, लेकिन हम उसको हाइपोथिकेट कर रहे हैं। दूसरा है कि आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी की सरकारें इस कोविड से जो है वो संभाल नहीं पाएगी, ऐसा हमारा मानना इसलिए नहीं है कि आज भी देखिए कि ASSAM के अंदर में ठीक है आंकड़े जो भी हों, आज 10 बढ़े, 15 बढ़े, 20 बढ़े, 714 पार कर रहे हैं। सवाल यह है कि 714 पार कर रहे हैं, अगर हम देखें तो मोरलिटी की रेट भी देखें तो बहुत कम है, रिकवरी रेट बहुत अच्छे हैं और कोरोना के साथ में सहवास आपको करना है। अब कुछ गाइडलाइन है, क्वारंटाइन सेंटर से लोगों को रहना है और उस अपने आप को संयमित करके रहेंगे तो बहुत से लोग जो है स्वस्थ होकर के वापस घरों में जा रहे हैं। अब ये हमें जो है ना, ये मनोविज्ञान हमको बनाना है कि सहवास कोरोना के साथ करना है, कोई इससे डरने की आवश्यकता नहीं है और आपको क्वारंटाइन सेंटर में सब सुविधा देने की सरकार प्रयास कर रही। घर में भी जाएं तो आप जो है जो भी सोशल डिस्टेंसिंग है, मास्क की जो बात की जा रही है, इन सारी चीज़ों को हाथ बार बार धोने की बात कर रही है, इस तरीके से कैंपेन करने के लिए एनजीओ की जो बात आपने उठाई, हम आपके इंफॉर्मेशन में बता देना चाहते हैं कि हमने 700 एनजीओ को लिस्टेड किया है, हमने वॉलंटियर्स को ट्रेनिंग दी है और सारे एनजीओ जो है होम क्वारंटाइन के काम में ही लगाए गए हैं। जहां तक इंस्टीट्यूशनल होटल क्वारंटाइन की बात है, हमारे स्वास्थ्य डिपार्टमेंट के जो कर्मी हैं वह आराम से इस चीज़ को संभाल पा रहे हैं। हम एकदम आश्वस्त हैं कि भविष्य के अंदर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार दिल्ली हो या ASSAM में हो, हमारा नेतृत्व बहुत ही कुशल है, हमारा नियत बहुत साफ है। तो नियत साफ और कुशल नेतृत्व के साथ हम इस मुकाबले का म, म, बहुत जोरदार तरीके से इसका हम मुकाबला करेंगे और सबको उचित स्वास्थ्य, उचित फूड और माइग्रेशन जो भी कहीं हो रहा है उनको जो भी दिक्कतें आएंगी उसके लिए राजनीतिक तौर पे भी हमारी पार्टी भी जो है डेली ये का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हमारे कार्यकर्ताओं को गांवों में जाकर के बीडीपी विलेज डिफेंस पार्टी के साथ मिलकर के काम करने के लिए आग्रह किया है और हमारे कार्यकर्ता भी जा जा करके सब जगह काम कर रहे हैं। तो पूरी मशीनरी अगर लग जाए, हम सिर्फ बीजेपी नहीं, CONGRESS के लोग भी, यूडीएफ के लोग, सभी लोग के कार्यकर्ता अगर जाएं और ये काम अपने हाथ में लेने के सरकार का ही काम नहीं है, यह मानव धर्म के नाते हर मानव का, हर मानव का ये काम है। तो यह मानवता के धर्म की बात अभी है, यहाँ पे कोई राजधर्म की बात नहीं, कोई राजनीतिक बात नहीं है। आइए हम सब मिलजुल करके इसका मुकाबला करें।
अशोक जी क्या कहेंगे पूरे परिदृश्य को अब तक जो सुना आपने?
नहीं, मैं गुप्ता जी के बात से सहमत हूँ। जहाँ तक खान पान की बात थी तो बहुत सारे ऐसे भी हमें विजुअल्स मिले हैं अन्य स्टेट के, जहाँ जो चिड़वा और कच्चा मिर्ची और नमक दिया जाता है, उसकी अपेक्षा भी खाना ठीक है, खाने के ऊपर कोई बात नहीं, किंतु
और मैं तस्वीर तो नहीं दिखाऊंगा, लेकिन तस्वीर मैं नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वो तस्वीर दिखाने लायक नहीं है। ऐसा भी है कि एक भूखा मजदूर जो मरे हुए कुत्ते का मांस भी खाता हुआ देखा गया क्योंकि उसको भोजन नहीं मिला।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
ये हमारे राष्ट्र के लिए शर्म की बात है। हम सरकारें योजनाएं बना रही है, सब कुछ किया जा रहा है, ऐसी बहुत सारी तस्वीरें हैं, हम नहीं दिखा सकते उसको। लेकिन क्वारंटीन सेंटर में व्यवस्थाएं थोड़ी बहुत अच्छी है, खराब है, ये अलग बात है। जो लोग जो मजदूर वर्ग है, जो भारत की पहचान है, आ, उनके खिलाफ उनके उनके लिए जो सहयोग करना चाहिए था, कहीं ना कहीं इसमें केंद्र सरकार से भी चूक हुई है और राज्य सरकारों से भी चूक हुई है। भले ही 20 लाख करोड़ के पैकेज की घोषणा कर दी गई है, हमने कल भी इस पर चर्चा किया था कि उसका लाभ सीधे अभी तक लोगों तक नहीं पहुंच पाया है, शायद अगले कुछ दिनों में पहुंचे, लेकिन ASSAM में स्थिति ऐसी नहीं रह जाएगी। जैसा अभी बाढ़, सात जिलों में बाढ़ के, के चलते लगभग दो लाख से अधिक लोग प्रभावित भी हो चुके हैं। कई कई नदी किनारे के कई घर, मकान, स्कूल नदी में समा चुके हैं और ये सिलसिला जारी रहेगा। ऐसे में पूरे परिदृश्य को आप कैसे देखते हैं? एक तरफ भाजपा के उपाध्यक्ष, ASSAM प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष VIJAY GUPTA कह रहे हैं कि सरकार सही दिशा में जा रही है, व्यवस्थाएं सही है। DULU AHMED का आरोप है कि कहीं ना कहीं सरकार अब तक फेल रही है। पूरे परिदृश्य को कैसे देख रहे हैं आप?
देखिए, ये एक बृहत कार्यक्रम है, लोगों को बचाना, इधर जो है कोरोना से बचाना, दूसरी ओर बाढ़ से बचाना, और ARUNACHAL प्रदेश के जो सीमावर्ती जो क्षेत्र है वहाँ की स्थिति और भी ज़्यादा भयावह है। तो सरकार जो है अपने तरफ से काम कर रही है, परंतु इतना बड़ा जब काम करेगी तो उसमें भूल चूक होने की गुंजाइश रहती है और स्कोप भी है, इसमें काम में और सुधार लाने की भी आवश्यकता है। खान पान की तो बात आपने कर दी, और जहाँ तक जो होम क्वारंटाइन की बात है तो सभी लोगों के पास जो है वो अपना सेपरेट रूम और अटैच लेटरिन बाथरूम है नहीं, तो अगर होम क्वारंटाइन करेंगे तो सिस्टमेटिक तरीके से इसका पालन नहीं हो पाएगा, ऐसा मेरा मानना है।
जी नहीं, ये मैं आपको बता दूं, होम क्वारंटीन का मतलब ये होता है कि अगर एक व्यक्ति बाहर से लौटा है, उस घर में पाँच छः लोग हैं, उनके कमरे भले दो तीन हो या एक हो या शौचालय की व्यवस्था जैसे भी हो, उस पूरे घर को कंटेनमेंट जोन के रूप में ही देखा जाएगा। और उसकी निगरानी के लिए जैसा विजय विजय जी कह रहे हैं,
देखा जाता है।
एनजीओ, वॉलंटियर्स, हेल्थ स्वास्थ्यकर्मी गाइडलाइन।
एनजीओज के लिए और इसके कोरोना कोरोना समिति का भी इसीलिए गठन किया गया है, इसके लिए गाइडलाइन दिए गए हैं और जिस जो घर कंटेनमेंट जोन में होगा उसके लिए फिनेंशियल सपोर्ट की भी घोषणा की गई है। कोरोना वायरस के चलते पूरी दुनिया के साथ हमारे देश में भी विषम परिस्थितियां हैं। ऊपर से मौसम मौसम की वजह से, प्राकृतिक आपदा की वजह से भी खासकर पूर्वोत्तर राज्यों में जो है समस्याएं बढ़ गई है। बाहर से बाहर से लोग ट्रेन में लौट रहे हैं और पूर्वोत्तर राज्यों से भी अपने अपने प्रदेश में श्रमिक लौट रहे हैं, लेकिन भूस्खलन के चलते लामडिंग और सिलचर रूट में काफ़ी देर तक ट्रेनों का ट्रेनों की आवागमन बाधित रही, कई ट्रेनें फंसी रही। इस पर हमारे स्वदीप हसमसा हमारे डिमा हसाओ से हमारे सहयोगी ने एक रिपोर्ट भेजी थी। आ, क्या स्थिति है वर्तमान की, कुछ ही देर पहले उन्होंने रिपोर्ट भेजी थी, आपको दिखा लेते हैं, फिर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
जो श्रमिक पैसेंजर जो है अगरतला से रांची जाने वाली ट्रेन जो है जो कल रात से माइबांग रेलवे स्टेशन में रुका हुआ था, फिलहाल उनको अभी माइबांग रेलवे स्टेशन से छोड़ दिया गया है रांची जाने के लिए। और ये जो आ, कल रात से रुका इसलिए था क्योंकि ये जो डिमा हासाओ जो हिल सेक्शन है, लमडिंग से लेके बदरपुर तक जो हिल सेक्शन है उसमें से उस उसमें से आ, रेलवे का जो ट्रैक है काफ़ी लगातार बारिश होने का वजह से रेलवे ट्रैक का लैंडस्लाइड हो गया था, रेलवे ट्रैक मट्टी के नीचे में दब गया था, इसलिए ये जो ट्रैक को मरम्मती करने में काफ़ी रेलवे अथॉरिटीज़ को वक्त लग गया। इसलिए वहाँ पे माइबांग रेलवे स्टेशन में जो स्पेशल श्रमिक ट्रेन जो है उसको आ, कल रात से रुका गया है, वह माइबांग रेलवे स्टेशन पे रखा गया है और फिलहाल उनको अभी आ, ये जो ट्रेन है उसको धीरे धीरे से चलाने का फिर से ग्रीन सिग्नल मिलने दिखाई दे रहा। उसके बाद में ये जो ट्रेन को फिर से चलाया गया। और एक तरफ अगर बात करें ये जो लामडिंग से भी एक ट्रेन है, लामडिंग में भी स्टैंडर्ड करके रखा है ट्रेन, उसको भी अभी ग्रीन सिग्नल मिल रहा है क्योंकि ये जो उसको भी वहाँ पे इसलिए रखा गया था कि ये जो डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट का जो हिल सेक्शन है रेलवे ट्रैक का, वहाँ पे एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चारों से पांच जगह पर ये जो लगातार बारिश होने के वजह से ये जो रेलवे ट्रैक है दब गया था और इसकी वजह से ये जो रेल ट्रेन को रुकाने रुकने रुकने लगा था। और ये जो ये जो लगातार अगर बारिश होते रहे तो ये भी और भी और भी ये ये जो ये जो रेलवे ट्रैक है ये और भी बंद ये भी और भी लैंडस्लाइड होने का संभावना है। और अगर बात करें डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट की तो ये जो आ, आ, नेशनल हाईवे का भी काफ़ी प्रॉब्लम है। अगर हाफलोंग और सिलचर का बात करें उसमें भी एक रोड ब्लॉकेट है, हाफलोंग टू उमरांगसो का भी रोड ब्लॉकेट है, उमरांगसो से अगर लोंगको का बात करें उसमें भी रोड ब्लॉकेट है क्योंकि लगातार बारिश होने की वजह से ये जो ये एक तरफ कपली का जो नदी है, कपिली नदी पानी लगातार बढ़ने का वजह से ये जो ये जो रास्ते पर पानी आ चुका है और इसलिए काफ़ी लोगों को घर भी घर भी उसको ख़राब हो गया है और घर भी लैंडस्लाइड का वजह से भी उन काफ़ी लोगों का घर बेघर हो चुका है फ़िलहाल। और ये एक अगर फिर से हम बात करें रेलवे ट्रैक की, रेलवे स्टेशन की, तो ट्रेन अभी फ़िलहाल अभी रेलवे ट्रेन चला सकते हैं क्योंकि ये फ़िलहाल के लिए एक मरम्मती के लिए बनाया गया है। लेकिन आने वाला वक्त में ये भी बताना मुश्किल होगा कि और भी लगातार बारिश होता रहा तो ये पहले भी ऐसा होता है और और आगे भी शायद होने का संभावना है। ये जो रेलवे ट्रैक है और फिर से लैंडस्लाइड होने का संभावना देखने मिल रहा है।
तो स्वदीप हसमसा हाफलोंग से बता रहे थे लामडिंग सिलचर रूट कई जगह में रेलवे ट्रैक या तो दब गई या ऊपर मलबे के कारण अभी भी दबा हुआ है। हालांकि जो अभी अभी सूचना आई है रेलवे विभाग की ओर से, काम लगभग सही कर लिया गया है, ग्रीन सिग्नल मिल चुके हैं। अगरतला से बिहार के लिए जो ट्रेन है वो भी रुकी हुई है और बाहरी राज्यों से जो आए हैं ऐसे कई ट्रेनें फंसी हुई है बीच बीच में।
हाईवे भी प्रभावित हुआ है लैंडस्लाइड की वजह से। ऐसी ऐसी तस्वीरें आगे भी आती रहेगी, ये क्योंकि नई बात नहीं है इस रूट में प्रभावित रहेगी। ARUNACHAL प्रदेश में भी ट्रांस हाईवे ट्रांस हाईवे के ट्रांस हाईवे के ढह जाने की वजह से तीन लोगों की मौत भी हुई थी। और अभी जिरीबाम जिरीबाम और इम्फाल रूट जो है उसमें भी लैंडस्लाइड की वजह से कई बसें फंसी हुई है। जिरीबाम स्टेशन तक बाहरी राज्यों से जो लोग आए थे स्टेशनों में फंसी हुई है, आप तस्वीरों में देख सकते हैं। इस तरह से जिरीबाम जिरीबाम और MANIPUR की राजधानी इम्फाल के बीच जो रूट है, हाईवे है, लैंडस्लाइड की वजह से बहुत बसें फंसी हुई है। लेकिन जो तो जहाँ तक खबर आ रही है उन लोगों को परेशानी नहीं हो रही है जो बस में है, अपने घर को लौट रहे हैं, क्योंकि उन्हें सभी तरह की सुविधाएँ मुहैया कराई जा रही है। फिर भी लंबे जर्नी के बाद इस तरह से फिर अपने गृह राज्य में प्रवेश के बाद फंस जाने के वजह से कहीं ना कहीं वे मानसिक रूप से थोड़ा अशांति में तो है, लेकिन उन्हें उन्हें भी सहयोग करना होगा, जैसे क्वारंटीन सेंटर में लोगों को सहयोग करना पड़ेगा। ASHOK ROY, एक तो नेचुरल कैलामिटी है, कई कई हिस्सों में, पूर्वोत्तर के कई हिस्सों में इस तरह की तस्वीरें आई है और मुश्किलें और बढ़ेंगी, लेकिन जैसा हम पहले भी बता चुके हैं, लोगों को परस्पर सहयोग करना ही होगा। परस्पर सहयोग करने के लिए भी तो उन्हें थोड़े उत्साहित करने की भी ज़रूरत है, प्रशासन की ओर से हो या संगठनों की ओर से है, क्या भूमिका आ जाती है ऐसे में?
देखिए, मैं मौसम की बेरुखी के कारण जो है वो उद्धार कार्य या राहत पहुंचाने के कार्य में विघ्न बाधा तो आ रही है। जैसा कि अभी आपके स्क्रीन में जिस तरह का दिखाया गया कि ट्रेन जो है फंसी हुई है, हालांकि अभी रास्ता क्लियर कर लिया गया है, बस भी जो है अपने गंतव्य तक नहीं पहुंच पाई, लगातार बारिश के वजह से जो है वो जगह-जगह भूस्खलन हो रही है। परंतु एक प्रश्न मन में स्वतः स्फूर्त आ जाता है कि ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि प्रकृति जो है वो अपना वेदना प्रकट करना चाहती है। यहाँ हम प्रकृति इतना रुष्ट हो गई है कि आज जो है वो देखिए, हम लोग जो है मानव अपने कारगुजारियों के कारण जो है आज आ, आपको कह दे कि भूमि प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण से प्रकृति त्रस्त हो गई थी और लगातार मानव जो है उसका दोहन करता जा रहा था। हमारा जो है वो पूर्वोत्तर राज्य इस मामले में बहुत सौभाग्यशाली है, प्रकृति ने सब कुछ दिया है, परंतु हम अपनी क्षुद्र स्वार्थ की पूर्ति के लिए इस प्रकार दोहन कर रहे हैं कि अब जो है प्रकृति इस भार को उठाने लायक नहीं रह गई है। आज पूरे विश्व के परिप्रेक्ष्य में देखें तो कहीं जो है वो लैंडस्लाइड, कहीं अतिवृष्टि, कहीं अनावृष्टि, कहीं जो सूखा पड़ा हुआ है, कहीं बाढ़ की चपेट में, आज कोरोना वायरस, ये भी जो है इसका लिंक भी जो है वो प्रकृति से है। और आज देख लीजिए दिहिंग पाटकाई में क्या हो रहा है, देश का एकमात्र रेन फॉरेस्ट, उसको भी हम विध्वंस करने जा रहे हैं। वहाँ जो है 200, 200 प्रजाति के पक्षी केवल मिलते हैं। आज डिब्रू सैखोवा में जो व्हाइट हॉर्स के लिए फेमस है, आज अभ्यारण्य जो है, जो 2004 में बनाई गई थी, वहाँ हाथियों का कॉरिडोर है, परंतु उसको भी हम लोग विध्वंस कर चुके हैं। तो अगर हम इसी तरह करते जाएंगे तो हम अपनी सुंदर सलोनी धरती को जो है अपने हाथों से विनष्ट कर देंगे और आने वाली पीढ़ी हमें कभी माफ़ नहीं करेंगे। ये तो मात्र कोरोना वायरस है, कोरोना वायरस से तो हम लोग जूझ ही रहे हैं।
जहाँ जहाँ तक दिहिंग दिहिंग पाटकाई की बात कर रहे हैं, ये बहुत विवादी अभी विवादों में है और केंद्र सरकार और राज्य सरकार के राज्य सरकार इस पर हस्तक्षेप ज़रूर करेंगी, लेकिन हमें जो प्रकृति ने दिया है उसे बचाना तो पड़ेगा ही। इस पर हम चर्चा किसी और दिन करेंगे। DULU AHMED, प्रकृति रुष्ट है, कोरोना वायरस के लिए सब त्रस्त है और व्यवस्था को लेकर भी जो है कुछ लोग सवाल उठा रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि ASSAM सरकार ने कोई कमी रखी है या पूर्वोत्तर भारत के राज्य सरकारों ने कोई कमी रखी है, लेकिन इसमें जनता की भागीदारी भी तो बहुत ज़रूरी है।
नहीं देखिए रंजीत जी, कौन क्या सोच रहा है सब वो व्यक्तिगत बात है। कुछ देर पहले मैंने एक बात बोला था आपको कि चार घंटा बाद 24 मार्च को जो लॉकडाउन दिया था उसी का ऊपर आपका विजय जी ने मुझे काउंटर भी किया है कि नहीं ये डिसीजन सही था, लेकिन विजय जी ने एक बात बोला था उस टाइम कि फ्यूचर में क्या होगा उस टाइम हम लोग नहीं इतना समझ नहीं आ रहा था। इसका मतलब विजय जी भी एग्री करता कि आप अभी का जो सिचुएशन है इतना ठीक नहीं है। तो मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, अभी तक कम अप्रोक्स 700 ये या 700 अभी तक पॉजिटिव निकला है, और आप देखिएगा उन लोग का ट्रेवल हिस्ट्री 700 में से ज़्यादा से ज़्यादा बाहर से आया हुआ है। जिस अगर यही लोग को एक हफ्ता टाइम अगर प्रधानमंत्री ने दे देता है कि एक हफ्ता बाद या चार दिन दे दीजिए, ज़्यादा नहीं, यही लोग तो आने वाला था ASSAM में, आके यही लोग घर में जाता था, तो क्या होता सरकार का या प्रशासन का कोई भी ये जो क्वारंटाइन सेंटर, खाना, वो लोग को लाके पहले चार दिन अस्पताल में रखना या क्वारंटाइन सेंटर में रखना, फिर उसमें घर भेज देना, तो ये नौबत नहीं आता रहा। तो ये बात को अभी विजय जी नहीं मान रहा है, कोई नहीं मान रहा है, अलग बात है, लेकिन पब्लिक क्या बोल रहा है, लेकिन ये बात को मानने पड़ेंगे कि अगर चार पाँच दिन टाइम दे के लॉकडाउन घोषित कर देता रहा तो आज सरकार का पास ये चैलेंजेस नहीं आता रहा, क्योंकि सब आके अपना अपना घर में घरों में चला जाता रहा। तो विजय जी विजय जी एक तरफ से एडमिट कर रहा है कि नहीं फ्यूचर में क्या होगा तो उस टाइम मालूम नहीं था, तो अभी तो आप लोग को मालूम हो गया। ये मैं आपको ब्लेम नहीं कर रहा, आप लोग का विदाउट प्लानिंग आप लोग ने जो किया इसके लिए तकलीफ आप लोग को ही हुआ है, क्योंकि कोई भी गलत होगा तो आप लोग को तो पब्लिक आप लोग को ही बोलेंगे, सरकार आप लोग चला रहा है, बीजे केंद्र में भी है या राज्य में भी है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्या कि अभी कुछ देर पहले मैं बोला था कि सिचुएशन और गंभीर होगा, उसका बाद ब्रेकिंग आ गया, दस कोरोना निकाल गया। आप सबका देखिएगा मेजर अभी सब बाहर से आया हुआ है, तो कम से कम प्लानिंग करके करने से ये नौबत नहीं आता रहा। सब अपने आप घर में अभी कितना बाहर से जो आने वाला अभी कितना आया, बस सिक्सटी सेवन थाउजेंड आया है,
जो बारह तारीख के बाद वैसे तो तीन लाख इक्यावन हज़ार सात सौ छियासी लोग आए।
हाँ, तीन लाख अभी तक ASSAM में आ गया है, ठीक है। अभी बारह लाख में से तो आप ये पकड़ लीजिए थर्टी परसेंट आया है, तो अभी कुछ देर पहले आप बोल रहे थे कि ट्वेंटी सेवन थाउजेंड हम लोग बेड रेडी करके रखा और सफिशिएंट है, ये तो सफिशिएंट नहीं हो सकता है, क्योंकि बारह लाख जब आएंगे ASSAM में, और वो तो आएंगे बारह लाख, क्योंकि अभी आना, आना का प्रक्रिया शुरू हो गया।
लेकिन स्वास्थ्य मंत्री ने जो आंकड़ा दिया है एक लाख लोग आने वाले हैं, वो बता रहे हैं एक लाख लोग आने वाले हैं और सत्ताईस हज़ार बेड है।
हाँ।
इसका मतलब ये नहीं कि जो क्वारंटीन सेंटर में सत्ताईस
नहीं, मुझे रंजीत जी एक बात, एक बात मुझे समझ में नहीं आ रहा है, एक नहीं, एक बात, एक बात आप
नहीं, सभी लोग देखिए रंजीत जी उसमें कुछ
क्वारंटीन होके वो जाएंगे, क्वारंटीन सेंटर से होम क्वारंटीन में जाएंगे और जो पॉजिटिव भी पाए गए हैं वो भी चौदह दिन पंद्रह दिन के बाद अच्छा होके रिकवर होके घर जाएंगे, तो ये सिलसिला तो जारी रहेगा।
मुझे क्लियर नहीं, नहीं, एक, एक बात रंजीत जी आप मुझे बताइए, अभी तक बाहर में कितना लोग हैं? स्वास्थ्य मंत्री का स्टेटमेंट अलग अलग से, विजय जी का स्टेटमेंट, अब कम से कम एक कुछ दिन पहले तो बारह लाख बोल रहे थे और अब अभी बोल रहा है कि एक लाख आने वाला है, तो एक लाख आने वाला तो विजय जी बोल रहे हैं तीन लाख, एक मिनट विजय जी, हाँ तीन लाख आ गया है, एक लाख आने वाला, तो बाकी आठ लाख कहाँ गया है अभी?
नहीं, मैं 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 उसको उसको कंफर्म करता हूँ। नहीं, मैं आपको बता देता हूँ, उसका उसका जब उसका जवाब हम दे रहा हूँ।
और आठ लाख जब आएंगे बाहर से तो ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड बेड में आप क्या करेंगे?
आपके मन में बड़ा स्वाभाविक प्रश्न आया है कि भाई बारह लाख बारह लाख लोग आएंगे, ऐसा है कि एक्सपेक्टेड टू कम। उन्होंने उनका स्टेटमेंट एक बहुत क्लियर था कि बारह लोग के आने की संभावना है, एक्सपेक्टेड।
एक्सपेक्टेड नहीं हो सकता विजय जी, नहीं नहीं नहीं, वहां का सरकार बोल रहा है कि दूसरा स्टेट का कोई भी रहने नहीं देंगे, हम लोग भेज देंगे अपने आप, तो एक्सपेक्टेड कैसे हो गया ये?
नहीं ऐसा रजिस्टर, सुनिए मैं बताऊं, वो नहीं देखिए अब अब नहीं मैं बता रहा हूँ, मैं, मैं बता रहा हूँ कि एक्सपेक्टेड है, ठीक है, आप बारह ही मानते हैं, लेकिन लोग आएंगे कैसे?
हाँ,
हमारे कहने का मतलब है कि जब लॉकडाउन खुला, जब इंटर स्टेट आपने मूवमेंट शुरू किया, तब तो लोग आना शुरू हुए। अब हमारे पहले हमने रोड खुला, अब उसके बाद से ट्रेन खुली, वो भी ट्रेन सिर्फ श्रमिक चली है और बाकी कुछ स्पेशल ट्रेनें चल रही है, वो भी रिस्ट्रिक्टेड और लिमिटेड चल रही है। उसके बाद से अब ये प्लेन की बात आई है, तो प्लेन में भी पहले सात सौ आए, दूसरे दिन थोड़ा उससे ज़्यादा हुआ। अब रोड बंद है, हमारे बात को सुनिए, रोड को बंद है तो ऐसा नहीं है कि जो एक्सपेक्टेड हमने किया था, आप कह रहे हैं कि हमने तो रजिस्ट्रेशन भी करवाया था, तो इतने लोग आना चाहते थे, ऐसा उन्होंने नहीं रुकेगा, ऐसा हम आपको बता रहे हैं कि साथ ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं।
कोई इस, इस हालत में कोई नहीं रुकेगा बाहर में, लेकिन रुकने नहीं देगा सर, वहां का सरकार रुकने नहीं देगा। हर सरकार, हर स्टेट का सरकार बोल रहा है कि हम लोग कोई भी स्टेट का लोग
देखिए सारी सरकारें, कोई भी सरकार हो, देखिए किसी की भी सरकार हो, सरकारी संवेदनशील सरकार है और मानवता के प्रति उनकी
नहीं, ये नहीं बोला कि फिर उसको लोगों को वहां से भगाएगा, ये नहीं बोला, लेकिन रहने नहीं देगा, ये क्लियर है ये बात।
वो एक एक रुक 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 के आएंगे। देखिए कोई रह भी सकता है, हमने अपील, हम तो अपील भी कर रहे हैं कि भाई जो जहां है अगर उनको कहीं कोई तकलीफ नहीं है तो अपनी जगह पे रुके, अगर उनको तकलीफ है तो वो घर वापस आए। लेकिन हम उनको बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर आपको कहीं कोई तकलीफ नहीं है या कोई तकलीफ है हमें बताएं, हम उसको दे रहे हैं, हम लोगों ने पैसा भी भेजा, हमने तो कैश ट्रांसफर भी कर रहे हैं। इसलिए सरकार जो है बड़ी संवेदनशीलता के साथ इस मुद्दे पर बात कर रही है कि जो लोग नहीं आना चाहते हैं वो नहीं आए।
नहीं नहीं विजय जी सुनिए ना, मैं उसमें नहीं, मैं, आप, आप, आप ये बात मानते कि नहीं, यही लोग को, यही लोग को अगर एक हफ्ता नहीं, नहीं विजय जी, यही लोग को आप अगर एक हफ्ता टाइम देके लॉकडाउन करता तो ये प्रॉब्लम आप लोग को नहीं आता रहा अभी।
तो ये बारह लाख को लेकर के ये ये बहस नहीं है कि बारह लाख और एक लाख और इस उसमें उसमें उस, उसके उसका जवाब हम आपको दे रहे हैं। देखिए नहीं, उसका बाद हम जवाब दे रहे हैं।
आप उसको बात, ये बात को मानने पड़ेगा, लेकिन
देखिए जब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से इसको कह दिया कि पेंडेमिक है, जब किसी चीज़ के संक्रमण बढ़ने की नहीं नहीं सुनिए, अभी अभी कंट्रोल्ड है।
पेंडेमिक तो अभी भी है, अभी भी है, अभी ज्यादा है, नहीं कंट्रोल नहीं है।
सुनिए क्या होता है कि सप्लाई चेन टूटी है, अगर उस वक्त कितने लोग संक्रमित थे आपको क्या पता, आपको क्या पता कि उस टाइम लोग इतने नहीं होते।
अभी कैसे कंट्रोल है? अभी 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 दस निकल गया है,
ये जो आज हमारे सामने हो रहा है, अगर उस दिन होता तो क्या होता?
अभी अभी परसेंटेज कितना है? नहीं नहीं विजय जी, अभी
हम व्यवस्था उस टाइम हमारे पास कोई व्यवस्था नहीं था।
अभी परसेंटेज कितना है?
नहीं अभी पर वो तो मोर्टेलिटी रेट है, वो तो वो तो मोर्टेलिटी रेट है,
परसेंटेज वन परसेंट, one percent है। तो उस टाइम आप लोग अगर एक हफ्ता टाइम देने से वन परसेंट ही होता।
वो नहीं, ऐसा नहीं होता। वो क्या होता हम आपको पहले बताते हैं कि आप ये एज्यूम कर रहे हैं कि यह ऐसा होता तो ऐसा होता, नहीं ऐसा नहीं था।
आपने तो आप, आपका आपका स्टेटमेंट में आप खूब बोल रहे हैं कि फ्यूचर में क्या होगा मुझे मालूम नहीं है। इसका मतलब आप एडमिट करते हैं कि फ्यूचर में क्या होगा मालूम नहीं है, मतलब आप एडमिट करते हैं आज का सिचुएशन।
उस टाइम में, उस टाइम में देखिए लॉकडाउन, लॉकडाउन का निर्णय सही इसलिए था, इसलिए था कि यह रोग संक्रमण और ज़्यादा नहीं बढ़े। हमें अपने आप को सबको सजग करना था, सतर्क करना था, गाइडलाइन देना था, इसके बारे में लोगों को अवेयर करना था। ये सारे काम हमने किए। लॉकडाउन विधिवत वन टू थ्री फोर किया गया, इसलिए लोगों को रोकना।
मैं लॉकडाउन का विरोध नहीं कर रहा हूँ विजय जी, मैं लॉकडाउन का विरोध नहीं कर रहा हूँ। आपको मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि लॉकडाउन आप लोग चार घंटा में अभी कोई आप कोई भी नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 विजय जी, अभी नहीं नहीं अभी चार घंटा के लिए फेस आप लोग कर रहे हैं, हम लोग नहीं कर रहे।
अब लोगों, जब लोगों के अंदर में नहीं वो ऐसा देखिए, आप, आप जो कह रहे हैं कि चार घंटा छोड़ देते हैं और चार घंटा बाद लॉकडाउन लेते तो ये समस्या नहीं आती, ये, ये हाइपोथेटिकल आपका है। नहीं नहीं नहीं, होता ही नहीं है वो तो।
अभी सरकार फेस कर रहा है। और आप कोई भी देश में जाइए, चार घंटा में लॉकडाउन कोई भी कंट्री ने नहीं किया है, कोई भी कंट्री ने नहीं किया है लॉकडाउन।
नहीं देखिए ऐसा है, आप, आप बातों को आप, आप, आप गलत दिशा दे रहे हैं। आज लोग आ रहे हैं तो हम क्वारंटाइन इसलिए करना चाह रहे हैं कि संक्रमण न हो।
अरे हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं।
सभी लोग संक्रमित हैं ऐसा भी नहीं है, तो संक्रमण न हो।
अभी कुछ देर पहले आप बोल रहा था कि twenty twenty seven thousand bedded ready है क्वारंटाइन सेंटर में, आने वाले आठ लाख आप लोग कैसे कंट्रोल करेंगे?
नहीं नहीं आप कैसे कर रहे हैं? आप हमारे कहने का मतलब है कि अभी तक तो जो है लोग कितने लोग आएंगे बताइए आप हमको।
अभी तक, अभी तक का बात नहीं बोल रहा हूं मैं, अब फ्यूचर का बात बोलिए।
नहीं आप नहीं नहीं आप कैसे लेके आएंगे? आपके पास में हमारे कहने का मतलब है ट्रेन के द्वारा, रेल के द्वारा। आप हमको बताइए कि एक दिन में कितने लोग आ सकते हैं?
एक दिन का बात मैं बोल ही नहीं रहा हूं।
एक दिन में कितने आएंगे?
अच्छा ये, अच्छा ये
सात दिन होम क्वारंटाइन इंस्टीट्यूशनल है, सात दिन होम है, तो इन आउट नहीं होगा क्या?
नहीं नहीं,
लोग आएंगे, क्वारंटाइन में रहेंगे और जाएंगे, और सभी लोग नहीं भी आएंगे।
अच्छा विजय जी आप एक बात बताइए, अभी जो नहीं नहीं, अभी जो सिक्सटी सेवन थाउजेंड जो लोग सिक्सटी,
अभी अपील के बाद में स्वास्थ्य मंत्री की अपील के बारे में लोगों ने मन बनाया है। मैं आपको बता दूं, बहुत लोगों से बातचीत हो रही है कि हम लोग जो है यहाँ पे सब कुछ नॉर्मल हो रहा है, सब जगह गतिविधियां चल रही है, इकोनॉमिकल एक्टिविटीज स्टार्ट हो गया है,
जी हाँ बिल्कुल।
और आपने
इसलिए लोग अपनी जगह
लॉकडाउन
कुछ देर पहले बोला कि हम लोग
रुक रहे हैं।
लॉकडाउन के चौथे चरण के बाद जो ढील दी गई है, जो ढील दी गई है, इस वजह से के, केरल से भी ऐसे उदाहरण आए हैं और भी कई राज्यों में नॉर्मल एक्टिविटीज शुरू हो चुकी है।
कोरोना खत्म करने में सफल हुआ है, आप सफल या विफल का बात अभी नहीं बोल सकते आप।
व्यापार वाणिज्य और ख़ासकर जो इंडस्ट्रीज़ में है वहाँ पे काम काज शुरू हो गया है। और जो लोग ऐसे पेशे से जुड़े हुए हैं या वो ऐसे रोजगार से जुड़े हुए हैं, ASSAM के लोग हैं या पूर्वोत्तर भारत के लोग हो, नौकरी पेशा लोग, वो लोग वापस नहीं आएंगे, यही स्वास्थ्य मंत्री कह रहे थे। लेकिन सत्ताईस हज़ार बेड तैयार है और लोगों की जो लौटने की संख्या है वो लाखों में है।
आठ लाख
इस पे इस पे स्वास्थ्य मंत्री पहले ही स्पष्ट कर चुके हैं कि क्वारंटीन सेंटर में सत्ताईस हज़ार जो बेड है, डुलू DULU AHMED मैं बता रहा हूँ, कोई चौदह दिन क्वारंटीन रहेगा, चौदह दिन के बाद वो निकल जाएंगे।
नहीं, सात दिन, सात दिन ही रहेगा ना,
अभी उसको सात दिन किया गया
आप रोटेशन करने से भी, लेकिन आप उसको एडजस्ट करने नहीं सहेंगे,
और बढ़ाया जा रहा है क्वारंटीन सेंटर को।
तो बढ़ाया जाएगा। हम तो बढ़ाने के लिए तैयार हैं।
अभी देखिए
हमारे पास में
बढ़ाया जा रहा है, अच्छा बात है, लेकिन
यूनिवर्सिटीज को
हमने, हमने इस
आपने twenty seven thousand
universities
स्कूल सुनिए, अभी तक तो
सफिशिएंट बोला है।
स्कूल कॉलेज सबको
नहीं, विजय जी
स्कूल है,
अभी अधिग्रहण किया
का
कॉलेज है,
जा रहा है।
बात का ऊपर मैं बात बोल रहा हूँ।
इंस्टीट्यूशनल
विजय जी ने बोला ट्वेंटी सेवन थाउजेंड सफिशियंट है, उसका ऊपर मैं बोल रहा हूँ।
नहीं, सफिशिएंट ने अभी तक हमने इंतजाम कर दिया है, सफिशिएंट तो है ही।
आप लोगों को बड़ा हाँ
सफिशिएंट तो हम इस तरीके से कह रहे हैं कि देखिए जितने लोग आएंगे ये हमारा दायित्व है, ये गवर्नमेंट का दायित्व है कि उसको जो है क्वारंटाइन सेंटर में हम रखेंगे, सात दिन के बाद होम क्वारंटाइन करेंगे। This is the responsibility of the government. अगर ऐसा नहीं हो तब आप बोलें, आप हाइपोथिकेट कर रहे हैं कि ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, इससे क्या लोगों को भ्रम की स्थिति पैदा होती है और लोग जो है डरते हैं।
नहीं नहीं, भ्रम का बात आया नहीं विजय जी, नहीं नहीं, नहीं अभी अभी कोरोना से, अभी कोरोना से किसी का डर नहीं है, अभी डर नहीं है।
और अभी लोगों को मानसिक दबाव, मानसिक भय, मानसिक भय, ये मानसिक भय कि मानसिक भय नहीं, आप संवेदनशीलता के साथ बात कीजिए, सरकार का सहयोग कीजिए, सरकार सक्षम है, सरकार सक्षम है।
आप, आप दिन में रोड में निकल के निकल के जाइए, अभी भय खत्म हो गया। सरकार काम कर रहा है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन सरकार थोड़ा प्लानिंग करके काम करने से आप लोग का तकलीफ नहीं आता रहा,
देखिए आज प्लानिंग हमारे स्वास्थ्य मंत्री ने बहुत पहले से प्लानिंग की थी।
दुलू DULU Ahmed के दुलू, दुल, DULU Ahmed की अब तक उन्होंने जो कहा उससे ये लगता है कि आ, कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों और प्राकृतिक आपदा के चलते जो स्थितियां उत्पन्न हो रही है उससे DULU AHMED इस बात से दुखी है कि सरकार को प्रॉब्लम हो रही है। सरकार अगर पहले से प्लानिंग कर लेती तो शायद तकलीफ कम होती और DULU AHMED को भी थोड़ा
नहीं,
और ये बाहर से
दुख
सरकार को
आने वाला लोगों का भी तकलीफ कम होता रहा।
जी दुख कम होता।
रंजीत जी, सरकार को प्रॉब्लम एकदम नहीं, मैं आपको बताऊं, चुनौतियां हमारे सामने, मैं चुनौती की तरफ इंडिकेशन करता हूं। होता क्या है कि जब चैलेंजेस कोई होता है ना तो
आप कुछ देर
मुद्दा का आज जो टैगलाइन है,
उसका समस्या से समाधान निकलता है।
रंजीत जी, विजय जी ने कुछ दिन पहले बोला था कि कुछ देर पहले बोल रहा था कि
चुनौती ही, चुनौती ही
जब मुद्दा मुद्दा मैं
हम लोग सफल हुआ है,
आपके लिए
आप
और अभी बोल रहा है कि
विकास का
दोनों से मैं आप दोनों से
चुनौती है।
रास्ता तैयार करती है।
मैं आप दोनों से कह रहा हूं, मुद्दा का जो आज टैगलाइन है ये यह है कि सहयोग जरूरी है।
नहीं नहीं, आप पहले स्पष्ट कीजिए, आप लोग का पास चुनौती है ना, आप सफल है, ये दीजिए। रंजीत जी एक मिनट, विजय जी को आप खाली एक आंसर दीजिए कि आप लोग सफल हुआ है ना चुनौती है, कौन सा है? एक बोल, सफल और चुनौती दो आप कंपेयर नहीं कर सकते।
देखिए अभी अब, अब, अभी तक जो भी चुनौतियां हमारे सामने आई है उनका मुकाबला हमने डट के किया और हम सफल हुए हैं, और आने वाले समय में भी हम सफल होंगे, यह हमारा आत्मविश्वास है।
नहीं नहीं नहीं, आप दोनों बात, दोनों बात को आप, दोनों बात को आप लिंक नहीं कर सकते।
हम, हम कर रहे हैं ना, हम बोल रहे हैं कि हमको विश्वास है कि हम आने वाले समय में भी सफल होंगे और अभी तक हम सफल हुए हैं।
आप, आप सामना कर रहे बोले कि चुनौती का सामना कर रहा है, हम लोग सफल, सफल होने का चांसेस है, ये बोलिए आप।
चुनौती का सामना तो करना पड़ेगा, सामना करके हम सफल हुए। आप बताइए कि ASSAM के अंदर में कौन सा व्यक्ति भूख से पीड़ित हुआ है, आप बताइए कौन सा दवाई के कारण हुआ है, किसको हम क्वारंटाइन सेंटर में नहीं रख पाए हैं। अभी तक तो हम सफल हैं, हम क्वारंटाइन में रखने में सफल हुए हैं, भोजन देने में सफल हुए हैं, दवा देने में सफल हुए हैं।
जी हाँ बिल्कुल, अभी तक अभी तक सरकार सरकार ने जो प्रयास किए वो सफल है और चुनौतियां हैं, इसीलिए सहयोग जरूरी है। लेकिन इस बीच लॉकडाउन का दूसरा प्रभाव भी हम कई इलाकों में देख चुके हैं। हाजो में एक घटना हुई थी, इस पर विस्तार से चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन एक एक बेकसूर आदमी की मौत हो गई, उसको पीट पीट कर मार डाला गया। हाजो हाजो में एक घटना हुई थी कुछ दिन पहले और उसके बाद ये खबरें आ रही है कि वहाँ पे जो है इसको कम्युनल एंगल देने की कोशिश की जा रही है, जो कतई नहीं होनी चाहिए। मेरे ख्याल से VIJAY GUPTA जी, दुर्भाग्यपूर्ण है और बिल्कुल निंदा करनी चाहिए,
नहीं, ये दुर्भाग्यपूर्ण घटना है और इसकी निंदा करनी चाहिए और कभी भी इसको जो है कोई भी कलर देने की आवश्यकता नहीं है। ये जो हुआ है ये दुर्भाग्यपूर्ण घटना, इससे हम लोग बचे होते तो अच्छा होता।
क्योंकि इस जी हाँ, क्योंकि चूंकि हम चूंकि हम चूंकि हम दोहरी मुश्किल से गुजर रहे हैं, एक तो कोरोना संक्रमण और दूसरी तरफ प्राकृतिक आपदा के चलते हम बहुत मुश्किल में हैं। ऐसे में इस तरह की घटनाएं जो हैं कहीं ना कहीं व्यवस्था पर प्रभाव जरूर डालती है। DULU AHMED
देखिए रंजीत जी, हाजू वाला बात जो निकला है, अभी हाजू वाला ये अभी स्टेट का प्रॉब्लम हो गया, क्योंकि हर दल संगठन वहाँ पे जा रहा है। आपने जो बोला था कि कोई लोग उसको सांप्रदायिक रूप देने का कोशिश कर रहा है, आज मैं आपको ये स्टूडियो में बोल रहा हूँ, विजय जी भी बोला कि जो भी होगा हम लोग एक्शन लेंगे। विजय, ये बात आप नोट करके रखिए रखिएगा।
जी हाँ, बिल्कुल।
मेरा पास ऐसा एक वीडियो आ गया है, मैं उसको अभी नहीं पब्लिक करूंगा ही नहीं, क्योंकि पब्लिक करने से सिचुएशन खराब हो जाएगा हो जाएगा, इसलिए मैं नहीं करूंगा। मैं कल पुलिस का पास एफआईआर लेके जाऊंगा और एक दिन आप लोग, विजय जी आप ये बात रंजीत जी नोट कर लीजिएगा, जिसने सांप्रदायिक रूप दिया है आप लोग का, मैं नहीं बोल रहा बीजेपी का कार्यकर्ता है, लेकिन उसका अगर हिस्ट्री, वो वहाँ का स्थान लोकल लोग नहीं है हाजू का।
जी बिल्कुल।
हाजू का लोग कभी हिंदू मुस्लिम बात नहीं करता है, ये आप विजय जी आप भी जानते हैं, अशोक जी भी जानते हैं।
नहीं, एकदम सही बात है ये।
हाँ, वहाँ पे पंचर तीर्थ है।
हाजो में तो हमारे हिंदू संस्कृति का
तो आपके आ,
हाँ, तो
भी और
आ, आप बहुत जल्द बहुत जल्द पुलिस के पुलिस
मैं क्या बोल रहा हूँ, ऑन रिकॉर्ड नहीं, आप रिकॉर्ड कर लीजिए, विथ वीडियो विथ फोटोग्राफ में दे दूंगा कि इस आदमी ने ये सांप्रदायिक रूप देने के लिए कोशिश किया था हाजू का इशू में और वो वहाँ का लोकल नहीं है।
जी।
तब विजय जी को मैं क्वेश्चन करूंगा कि विजय जी, इस, आप लोग कभी सरकार क्या कर रहा है? आप लोग तो बोल रहे हैं कि जो भी कंट्रोवर्शियल कम्युनल बात करेंगे हम लोग उसको एक्शन लेंगे तुरंत। ये बोलने में और करने में उसी दिन मैं आपको बोलूंगा कि आप अभी मैंने एफआईआर दे दिया है, कंप्लेन दे दिया है, ऑलरेडी वीडियो आ गया है मेरा पास, लेकिन अभी मैं इस हालात को देख के नहीं कर रहा हूं इसको।
देखिए बिल्कुल आप आप आपके पास अगर कोई सबूत है, जी हाँ बिल्कुल, आप पुलिस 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 पुल नहीं, बिल्कुल आपको पुलिस के पास जानी चाहिए, जो दोषी है उसको तो सजा मिलनी चाहिए। क्यों विजय जी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
देखिए ऐसा है, इसमें देखिए मैं आपको बताऊं कि मानव धर्म और राजधर्म दोनों इस बात की गवाही नहीं देगा कि अगर कोई दोषी है उसको छोड़ दिया जाए।
आप रिकॉर्ड करके रख दीजिएगा ये बात को।
जी
सवाल पैदा, मैंने कहा कि ये बहुत ही दुर्भाग्यजनक घटना है और इस तरीके की हत्या लीला नहीं होनी चाहिए और उसके बाद से हमें संयम रख करके परिस्थिति पे काबू पाना चाहिए कि लॉ एंड ऑर्डर की समस्या न बने, सांप्रदायिक उसको नहीं है।
इसीलिए मैंने विजय
बिल्कुल बिल्कुल
अगर कोई दोषी है, अगर कोई दोषी है तो उसको सजा मिलनी चाहिए, दोषियों को सजा मिलनी चाहिए, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं।
विजय जी विजय जी विजय जी देखिए दोषी विजय जी देखिए, जो जो दुर्वृत्त थे वो लोग का कोई जाति धर्म नहीं होता है, अपराधी है, तो वो लोग अगर कोई जाति का नाम देके गाली देंगे उस, उसको तो आप लोग समर्थन नहीं करेंगे कभी।
नहीं, वो तो अपराधी हैं, अपराधी हैं, बिल्कुल नहीं करेंगे भाई।
हाँ, तो यही बात यही बात मैं आप
अपराधी अपराधी होता है, अपराधी का कोई जाति धर्म नहीं होता है।
जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हमारे पास समय समय की कमी है, हमारे पास समय की कमी है।
आज अभी भी बोल रहा हूँ कि ऑन ऑन रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड मैं कंप्लेन दूंगा, उसके बाद लेकिन एक्शन लेने पड़ेगा।
बोमडिला से बोमडिला से प्रेम क्षेत्री ने वहाँ की व्यवस्था अब तक बाहर से काफ़ी छात्र वहाँ पे लौटे हैं, वहाँ की प्रशासन क्या कर रही है इस पर एक वीडियो भेजा था। बहुत कम समय है, हम वो वीडियो दिखा के कार्यक्रम में फिर वापस लौट रहे हैं।
फिलहाल वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट में एक हज़ार से ज़्यादा लोग वापस आ चुके हैं और पिछले दिनों की ही बात करें तो 25 तारीख के तक 223 लोग क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ पर हैं और 206 लोग अब होम क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ पर रहे हैं। तो इसमें मैं ये बता देना चाहूँगा कि अब तक जितने भी स्वैब टेस्टिंग के लिए जो भेजा गया था उनमें से सभी लोगों के रिजल्ट आ चुके हैं और वे लोग नेगेटिव हैं। फिलहाल छियासी लोगों का रिजल्ट अब तक रुका गया है। मैं बता देना चाहूँगा कि हमारे कमिंग जिला पर 26, कुल 26 क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ हैं। दिरांग, नाफरा, रूपा, कलकतांग, सेरगांव, तो इन सभी क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ पर काफ़ी जो हेल्थ वर्कर्स, पुलिसकर्मी और अन्य कई सारे लोग जुटे गए हैं, जुटे हैं, जहां पर उन सभी लोगों को खास ध्यान दिया जा रहा है। फिलहाल अब तक जो आंकड़े district disaster management officer mister Tashi से जो आंकड़े हमने लिए हैं, उनमें से जो लॉकडाउन वन से लॉकडाउन फोर तक की अगर बात करें तो दो हज़ार आठ सौ छियासी लोगों को जो रिलीफ कमोडिटीज़, रिलीफ पैकेज दिया गया है। इनमें से कई सारे लोग जो बेघर हो गए थे उन्हें यहाँ पर बोमडिला पर जो एक रिलीफ कैंप है, जो बोमडिला हेडक्वार्टर है, और उसी तरह नाफरा, भालुकपोंग, कलकतांग कई सारे जगहों पर, जैसे मिस्टर टासी ने यह बताया कि कई सारे जगहों पर रिलीफ सेंटर्स लगाए गए हैं, वहाँ पर कई सारे जो स्टैंडर्ड लेबरर्स को वहाँ पर रखा गया और साथ ही उन सभी लोगों को रिलीफ पैकेज दिया गया। तो अब तक कुल मिलाकर
तो बोमडीला से प्रेम क्षेत्री हमें वहाँ की जानकारियाँ दे रहे थे क्वारंटीन सेंटर को लेकर, वापस लौट रहे लोगों को लेकर। मैं मैं बिल्कुल उस समय की कमी है, DULU AHMED आखिरी आखिरी कमेंट लेना चाहूँगा। ठीक है, रा, राजनीति में आरोप प्रत्यारोप चलते रहते हैं, ये मानव धर्म निभाने का समय है। CONGRESS या दूसरी पार्टियों को सरकार के साथ सहयोग के लिए आगे आना चाहिए या नहीं चाहिए?
नहीं नहीं, वो तो हंड्रेड परसेंट सही है और सब सहयोग कर भी रहे हैं, ऐसा बात नहीं है रंजीत जी। देखिए, कोई तो गलत होने से तो उसको तो दिखाना पड़ेगा कोई, तो सरकार भी काम कर रहा है, हम लोग सहयोग भी कर रहे हैं, तो उसमें कुछ गलत हुआ तो उसको आइडेंटिफाई, उसको दिखाना भी चाहिए।
जी हाँ, बहुत सहयोग बहुत ज़रूरी है और वो दिखाना भी पड़ेगा कि आप लोग सहयोग कर रहे हैं और लोगों के पास जा रहे हैं, बिल्कुल काम किया जा रहा है। ASHOK ROY, बिल्कुल आखिरी कमेंट, बहुत कम समय बचा है हमारे पास, पूरे परिदृश्य पर आप आखिरी टिप्पणी करें, मैं कार्यक्रम से आप लोगों को विदा दूंगा।
बिल्कुल, सरकार जो है उनको चाहिए कि बेहतर सुविधा प्रदान करे, लोगों को भी चाहिए कि वे सजग और सतर्क रहे। और जहाँ तक कि हाजो का मुद्दा उठा था तो उसे किसी भी मायने में सांप्रदायिक रंग नहीं दिया जाना चाहिए और जो भी दुष्कृत्यकारी है जिसने इस घटना को अंजाम दिया है उसे शिनाख्त करके सजा मिलनी चाहिए।
जी हाँ, बिल्कुल। अगर कोई नियमों का उल्लंघन करता है, चाहे वो आ, किसी बा, बाहर में अगर कानून को हाथ में लेता है या क्वारंटीन सेंटर में कानून को हाथ में लेता है, नियमों का उल्लंघन कर, तो उसे सज़ा ज़रूर दी जाएगी। हालांकि सरकार चूंकि वो क्वारंटीन सेंटर में रह रहे हैं, अवधि को अवधि समाप्त होने का इंतजार करेंगी, उसके बाद डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन इन सब के बीच जो है हम दोहरी मार झेल रहे हैं, प्राकृतिक आपदा भी झेल रहे हैं, कोरोना संकट से भी जूझ रहे हैं। ऐसे में परस्पर सहयोग की बहुत ज़रूरत है। एक दूसरे के साथ मिलकर अगर हम इस संकट का मुकाबला नहीं करेंगे तो मानव जाति का भला नहीं होगा, हमें बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। तो मिलकर लड़ेंगे और सहयोग करेंगे एक दूसरे के साथ। इसी इसी के साथ मुद्दा से मैं रंजीत विदा लेता हूं और आप सबका आभार प्रकट करता हूं कार्यक्रम में शामिल होने के लिए।